अब हम जानते हैं संधि के दूसरे भेद व्यंजन संधि के विषय में। व्यंजन संधि, जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट होता है कि व्यंजन की संधि, जहां व्यंजनों का योग हो रहा है, जहां व्यंजनों का मेल हो रहा है, ऐसी संधि व्यंजन संधि कहलाती है। स्वर संधि में स्वरों का मेल था, व्यंजन संधि में व्यंजन का मेल है। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से, जब व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन है तो जो परिवर्तन आता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे उत जमा नति उन्नति। आप देख रहे हैं यहाँ उत जो इस पूर्व पद है, यहाँ पर त हल चिन्ह के साथ है, अर्थात यहाँ स्वर उपस्थित नहीं है। इस कारण से यहाँ व्यंजन व्यंजन है, ये त स्वर नहीं है, यहाँ पर व्यंजन स्वर रहित त है, तो त जमा नति का अ, यहाँ पर अ है क्योंकि न हल चिन्ह के साथ जमा अ न बन रहा है, तो व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से व्यंजन में जो परिवर्तन आता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। यहाँ जो व्यंजन है इसके बाद जिस स्वर का प्रयोग हुआ है या व्यंजन का प्रयोग हुआ है उसके बाद में जो परिवर्तन आ रहा है वह व्यंजन संधि कहलाएगा। जगत जमा ईश जगदीश, तत् जमा लीन तल्लीन, सत जमा उपयोग सदुपयोग। अब इसके कुछ प्रमुख नियम हैं जिनकी जानकारी आप प्राप्त करें। पहला नियम है वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन। वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन। अब वर्ग क्या है? जब आपने वर्ण के विषय में पढ़ा था तब आपने जाना था कि क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। वर्णमाला के अनुसार ये पांच वर्ग बटे हुए हैं। इस प्रकार ये जो पांच वर्ग हैं इनमें क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, इस आधार पर वर्ग में ये सभी वर्ण व्यंजन सम्मिलित हैं। ये क वर्ग में क ख ग घ ञ, क ख ग घ ङ, च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म। इस प्रकार से ये प्रत्येक वर्ग के अनुसार ये पांच व्यंजन यहाँ प्रयुक्त हुए हैं। और इस वर्णमाला के अनुसार और संधि के पहले नियम के अनुसार वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे में परिवर्तन, वर्ग का पहला वर्ण अर्थात क, च, ट, त, प, इस पहले वर्ण का तीसरे में परिवर्तन, अर्थात तीसरा क्या है? क वर्ग का तीसरा व्यंजन है ग, च वर्ग का ज, ट वर्ग का ड, त वर्ग का द और प वर्ग का ब। देखिए, जब पहले वर्ण का तीसरे के बाद तीसरा या चौथा वर्ण आए, यदि वर्ग के पहले वर्ण क, च, ट, त, प के बाद किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा, तीसरा या चौथा क्या है? जो हमने जिन पर गोला लगाया वो है तीसरा और इसके साथ वाला है चौथा, तो तीसरा या चौथा ग, घ, ज, झ, ड़, ढ, द, ध, ब, भ, तो तीसरा या चौथा व्यंजन या य, र, ल, व, ह, तीसरा चौथा वर्ण या य, र, ल, व, ह या कोई स्वर आए या उसके पश्चात कोई स्वर आए, यानी कि क व, आ, पहले वर्ण के बाद क, च, ट, त, प के बाद यदि तीसरा या चौथा वर्ण या कोई व्यंजन या य, र, ल, व, ह आए तो ऐसी स्थिति में पहले का तीसरा हो जाता है, अर्थात पहले वर्ण पहला वर्ण जो है वो तीसरे में परिवर्तित हो जाता है। जैसे क वर्ग के का आ, क के बाद यदि कोई अन्य स्वर आ रहा है या आ, तीसरा चौथा वर्ण आ रहा है या य र ल व ह आ रहा है, तो क किसमें परिवर्तित हो जाएगा? ग में, च परिवर्तित हो जाएगा ज में, ट हो जाएगा ड में, त हो जाएगा द में और प हो जाएगा ब में। उदाहरण देखते हैं। क का ग में परिवर्तन, जैसे दिक जमा अंबर, अब यहाँ क के स्थान पर ग का प्रयोग हुआ है, क जो है वो ग में परिवर्तित हो गया। दिक जमा अंबर दिगंबर, वाक जमा जाल वाक जाल, दिक जमा भ्रम दिग्भ्रम, वाक जमा ईश वागीश, दिक जमा गज दिग्गज, दिक जमा दर्शन दिग्दर्शन, वाक जमा दत्ता वागदत्ता, वाक जमा दान वागदान। तो देखा आपने कि सभी उदाहरणों में क के स्थान पर ग का प्रयोग हुआ है, क्योंकि क के बाद कोई स्वर जैसे यहाँ अ यहाँ ई प्रयुक्त हुआ है, या तीसरा या चौथा व्यंजन जैसे यहाँ ज, भ, ग, द या द प्रयुक्त हुए हैं। तो इस कारण से जब क के बाद तीसरा या चौथा व्यंजन उस वर्ग का या कोई स्वर या य र ल व ह आता है तो पहला जो वर्ण है वो अपने तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाता है, जैसे क का ग में परिवर्तन हो गया। इसी प्रकार च का ज में परिवर्तन हुआ है, अच जमा अंत अजंत, अच जमा अंबु अजम्बु। फिर ट का ड में परिवर्तन हुआ है, जैसे षट जमा आनन षडानन, षट जमा रिपु षड रिपु, षट जमा ऋतु षड ऋतु। फिर है त का द में परिवर्तन, सत जमा वाणी सदवाणी, सत जमा भावना सद्भावना, सत जमा धर्म सद्धर्म, सत जमा उपयोग सदुपयोग, सत जमा गति सदगति, उत जमा धार उद्धार, उत जमा यम उद्यम, उत जमा गम उद्गम, उत जमा घाटन उद्घाटन, भगवत जमा भक्ति भगवत भक्ति, जगत जमा ईश जगदीश, जगत जमा अंबा जगदम्बा, तत् जमा भव तद्भव, तत् जमा अनुसार तदनुसार, भगवत जमा गीता भगवत गीता। इस प्रकार त का द में परिवर्तन हुआ है। त के स्थान पर सभी स्थानों में आप देख रहे हैं त की जगह द का प्रयोग हुआ है। ये व्यंजन संधि का पहले नियम के अनुसार है। फिर है प का ब में परिवर्तन, अप जमा ज अबज। फिर दूसरा नियम देखिए, वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में परिवर्तन। यदि वर्ग के पहले वर्ण, अब पहला वर्ण आपको समझ में आ गया क्या है, क च ट त प। इसका क च ट त प के बाद न या म आए तो पहला वर्ण उसी वर्ग के पांचवें वर्ण में परिवर्तन परिवर्तित हो जाता है। यदि क च ट त प के बाद न या म आए तो वो पांचवें वर्ण में परिवर्तित हो जाता है अपने ही वर्ग के। जैसे क वर्ग का पांचवा व्यंजन वर्ण क्या है, ङ, च वर्ग का य, ट ट वर्ग का ड़, त का त वर्ग का न और प वर्ग का म। इस प्रकार से ये परिवर्तित हो जाएगा। जैसे वाक जमा मय बन गया वांगमय। यदि, क्योंकि यहाँ क के बाद म प्रयोग हुआ है, यदि म या न आए तो वो अपने पांचवें वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा। इसी प्रकार ट के ट के स्थान पर आ जाएगा ड़, जैसे षट जमा मास षण्मास। फिर है त के स्थान पर न, यदि त के साथ न आने पर या म आने पर भी वो न में परिवर्तित हो रहा है, जैसे चित्त जमा मय चिन्मय, जगत जमा नाथ जगन्नाथ। अन्य उदाहरण देखते हैं।
सत जमा मार्ग सन्मार्ग, दिक जमा नाग दिन नाग, उत जमा नति उन्नति, उत जमा मत उन्मत, चित जमा मय चिन्मय, उत जमा नायक उन्नायक, तत् जमा नाम तन्नाम, उत जमा नयन उन्नयन, प्राक जमा मुख प्रांगमुख, षट जमा मास षण्मास, षट जमा मुख षण्मुख, उत जमा मेष उन्मेष, तत् जमा मय तन्मय, सत जमा नारी सन्नारी, सत जमा मित्र सन्मित्र, सत जमा मति सन्मति। इस प्रकार आपने देखा दूसरे नियम में पहले वर्ण के बाद न या म आने पर वो पांचवें वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। पहले नियम के अनुसार पहले वर्ण के बाद तीसरा चौथा वर्ण या स्वर या य ल व होने पर वो तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा और दूसरे नियम के अनुसार पहले वर्ण के बाद न या म होने पर वो पांचवें वर्ण में परिवर्तित हो
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees one per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes six to ten. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online M C Q test, practice assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.
जाएगा। अब हम देखते हैं व्यंजन संधि का तीसरा नियम जो कि है त संबंधी नियम। त व्यंजन के बाद च या छ हो तो च, ज या झ हो तो ज, ट या ठ हो तो ट, ड या ढ हो तो ड और ल हो तो ल हो जाता है। देखिए त संबंधी नियम, त के बाद यदि च या छ, ज या झ, ट या ठ, ड या ढ, त या ल है तो इसमें च च, ज, ट, ड, ल में परिवर्तित परिवर्तन हो जाता है। जैसे त के बाद च या छ होने पर च में परिवर्तित हो जाना। सत जमा चरित्र, यहाँ देखिए सत जमा चरित्र, तो त के स्थान पर च बदल गया है। त के बाद, क्योंकि यहाँ पर च है, त के बाद च या छ होने पर च में परिवर्तन हो जाएगा। सत जमा चरित्र बन गया सच्चरित्र। जगत जमा छाया जगत छाया। उत जमा चारण उच्चारण। उत जमा चरित उच्चरित। सत जमा चित सच्चित। उत जमा छिन उच्छिन। शरत जमा चंद्र शरत चंद्र। फिर है त के बाद ज या झ होने पर, जैसे हमने अभी देखा था त के बाद ज या झ होने पर परिवर्तन हो जाएगा ज में, चाहे त के बाद ज है या त के बाद झ आए तो दोनों स्थितियों में ज परिवर्तन के रूप में आ जाएगा। जैसे जगत जमा जननी जग जननी, तो यहाँ त के स्थान पर ज आया है। इसी प्रकार सत जमा जन सज्जन, त के स्थान पर ज आ गया। विप्त जमा जाल विपजाल। उत जमा ज्वल उज्ज्वल। उज्ज्वल शब्द में ध्यान दीजिए बच्चों, उज्ज्वल शब्द में हमेशा दोनों ज स्वर रहित आते हैं, इनके साथ अ नहीं जुड़ा होता, दोनों आधे ही आते हैं, उज्ज्वल। <clears throat> अगला शब्द है सत जमा जन सज्जन। फिर है त के बाद ट या ठ होने पर ट में परिवर्तन होना। तत् जमा टीका तट्टिका। वृहत जमा टीका वृहत टीका। फिर त के बाद ड या ढ होने पर ड में परिवर्तन। उत जमा डयन उड्डयन। त के बाद ल होने पर ल में ही परिवर्तन होता है, जैसे उत जमा लंघन उल्लंघन, उत जमा लेख उल्लेख, उत जमा लास उल्लास, तत् जमा लीन तल्लीन। फिर है दूसरा भाग इसका, यदि त के बाद श आए तो त का च तथा श का छ हो जाता है। जैसे त जमा श तो च अरहित च है, फिर है छ, तो त के बाद यदि श आए तो त का च और श का छ हो जाएगा। <clears throat> जैसे तत् जमा शिव तच्छिव, उत जमा श्वास उच्छ्वास, सत जमा शास्त्र सच्छास्त्र, तत् जमा शंकर तच्छंकर। यदि त के बाद ह आए तो त का द हो जाएगा और ह का ध हो जाएगा। त के नियम में ही त के बाद ह आए तो त का द और ह का ध हो जाएगा। उदाहरण देखते हैं। उत जमा हत उद्धत, पत जमा हति पद्धति, उत जमा हरण उद्धरण, तत् जमा हित तद्धित, उत जमा हार उद्धार, उत जमा हृत उद्धृत। तो इस प्रकार आपने देखा त संबंधी नियम। फिर है छ संबंधी नियम क्या है। यदि किसी स्वर के बाद छ वर्ण आ जाए तो छ से पहले च वर्ण जुड़ जाता है। जैसे आ जमा छ आच। यदि किसी स्वर के बाद छ वर्ण आ रहा है, स्वर आ रहा है पहले, उसके बाद छ वर्ण आ रहा है, तो छ से पहले यानी छ से पहले जहां स्वर प्रयुक्त हुआ था उस छ से पहले च जुड़ जाएगा, जो कि हल चिन्ह के साथ है। इसका मतलब च जो जुड़ेगा इसके अंदर वो अरहित होगा। जैसे वी जमा छेद विच्छेद, संधि जमा छेद संधिच्छेद, अनु जमा छेद अनुच्छेद, स्व जमा छंद स्वछंद, तरु जमा छाया तरुच्छाया, आ जमा छादन आच्छादन, परि जमा छेद परिच्छेद, छत्र जमा छाया छत्र छाया, लक्ष्मी जमा छाया लक्ष्मी छाया। फिर अगला नियम देखिए जो कि म संबंधी नियम है, पांचवा नियम। इसका क भाग है पूर्व पद के अंतिम म के बाद यदि कोई स्पर्श व्यंजन, क से म तक के व्यंजन स्पर्श व्यंजन होते हैं आप जानते हैं, आए तो म के स्थान पर उसी वर्ग का पांचवा वर्ण, पंचमाक्षर आप जान चुके हैं, क वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग और <clears throat> प वर्ग का पांचवा अक्षर, पांचवें अक्षर है ये, तथा अनुस्वार हो जाता है, तो वो पांचवा अक्षर हो जाएगा या अनुस्वार हो जाएगा। और मानक वर्तनी के अनुसार जब हम प्रयोग करेंगे तो पंचमाक्षर के स्थान पर किसका प्रयोग होगा, अनुस्वार का। तो इस प्रकार म म के साथ यदि कोई स्पर्श व्यंजन है तो वो पंचमाक्षर या अनुस्वार में परिवर्तित हो जाएगा।
और मानक वर्तनी के अनुसार हम उसे अनुस्वार में परिवर्तित करके ही लिखेंगे। जैसे सम जमा कल्प संकल्प, सम जमा चित संचित, सम जमा गीत संगीत, सम जमा तुष्ट संतुष्ट, सम जमा देश संदेश, सम जमा बंध संबंध, सम जमा चार संचार, सम जमा गति संगति, सम जमा जीवनी संजीवनी, सम जमा घर्षण संघर्षण, सम जमा न्यास संन्यास, सम जमा भव संभव, सम जमा जय संजय, सम जमा घटन संघटन, सम जमा तोष संतोष, सम जमा पूर्ण संपूर्ण, सम जमा भाग संभाग, अहम जमा कार अहंकार। इस प्रकार आपने देखा कि म के स्थान पर जब स्पर्श व्यंजन बाद में आ रहे हैं तो वो म किसमें परिवर्तित हो गया, अनुस्वार में परिवर्तित हो गया है। म संबंधी नियम का दूसरा ख भाग देखिए। म का मेल यदि म से होता है, अर्थात एक स्वर रहित म है जिसके साथ हल चिन्ह लगा है, यदि इसका मेल म के साथ हो रहा है जो स्वर सहित है तो म का म इस प्रकार लिखा जाएगा, अर्थात द्वित्व हो जाता है। द्वित्व व्यंजन आप जानते हैं, जब एक व्यंजन, एक समान व्यंजन दो बार प्रयुक्त हो, परंतु उसमें क्या पहचान है, एक बार जब प्रयुक्त हो रहा है तो वो स्वर रहित है और दूसरी बार जब प्रयुक्त हो रहा है तो वो स्वर सहित है। यहाँ पर आप देखेंगे म जब हम इस प्रकार लिखेंगे तो एक बार म ये जो है ये स्वर रहित म है, इसमें अ नहीं जुड़ा हुआ, और दूसरी बार अ जुड़ा हुआ है। <clears throat> उदाहरण देखते हैं। सम जमा मोहन सम्मोहन, सम जमा मुख सम्मुख, सम जमा मति सम्मति, सम जमा मिलित सम्मिलित, सम जमा मान सम्मान, सम जमा मिश्रण सम्मिश्रण। फिर इसका ग भाग देखिए। सम उपसर्ग से परे अंतस्थ और ऊष्म व्यंजन। अंतस्थ और ऊष्म व्यंजन क्या है? य र ल व श स ह। ये रहने पर म का अनुस्वार ही होगा। जैसे सम जमा सार संसार, सम जमा योग संयोग, सम जमा रक्षक संरक्षक, सम जमा वरण संवरण, सम जमा शोधन संशोधन, सम जमा रक्षक संरक्षक, सम जमा युक्त संयुक्त, सम जमा रक्षा संरक्षा, सम जमा यम संयम, सम जमा स्मरण संस्मरण, सम जमा लाप संलाप, सम जमा लग्न संलग्न, सम जमा वत संवत, सम जमा विधान संविधान, सम जमा रचना संरचना, सम जमा वाद संवाद, सम जमा वहन संवहन, सम जमा शय संशय। इस प्रकार आपने जाना म संबंधी पांचवा नियम, जो कि किसको दर्शाता है? म संबंधी पांचवें नियम में म के बाद यदि स्पर्श व्यंजन है तो उसके स्थान पर पंचमाक्षर का प्रयोग करेंगे या अनुस्वार का प्रयोग करेंगे, और मानक वर्तनी के अनुसार हम उसे अनुस्वार के रूप में ही लिखेंगे। फिर इसका ख भाग में था म के बाद म हलचिन्ह के साथ है, इसके बाद यदि म आए, पूरा म आ रहा है, स्वर सहित म आ रहा है, तो वो द्वित्व व्यंजन बन जाएगा, अर्थात म आधा और फिर एक पूरा म, यानी स्वर रहित म और स्वर सहित म, इस प्रकार लिखा जाएगा द्वित्व व्यंजन के रूप में। और म का तीसरा नियम था म के बाद यदि अंतस्थ या ऊष्म व्यंजन है तो वो अनुस्वार में परिवर्तित हो जाएगा। इस प्रकार आपने देखा कि म संबंधी भी तीन नियम है। एक में म के बाद स्पर्श व्यंजन हो तो वो अनुस्वार के रूप में परिवर्तित होगा, दूसरे में म के बाद यदि म है तो वो द्वित्व व्यंजन के रूप में प्रयुक्त होगा, और म के बाद यदि ऊष्म या अंतस्थ व्यंजन है तो वो अनुस्वार के रूप में परिवर्तित होगा।
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees one per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes six to ten. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online M C Q test, practice assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.
आइए अब हम देखते हैं छठा नियम व्यंजन संधि का, जो है स का श में परिवर्तन। जब स से पहले अ या आ से भिन्न कोई अन्य स्वर होता है तो स का परिवर्तन श में हो जाता है। अर्थात यदि अ आ को छोड़कर किसी अन्य स्वर के बाद स आए, कोई अन्य के कोई अन्य स्वर आ रहा है अ आ के अतिरिक्त, अन्य स्वर क्या है? ई ई उ उ ए, ए, ओ, औ कोई भी स्वर यदि आता है तो संधि होने पर स का श हो जाता है, स का श हो जाएगा। जैसे वी जमा सम तो बन गया विषम। यहाँ स का परिवर्तन हुआ है, आ, स, स के स्थान पर श का प्रयोग हुआ है, स का श में परिवर्तन हो गया। फिर है अभि जमा सिक्त, तो स के स्थान पर श का प्रयोग हो गया, अभिषिक्त। नी जमा सेध निषेध, अनु जमा संगी अनुषंगी, अभि जमा सेक अभिषेक, सु जमा सुप्ति सुषुप्ति, नी जमा सिद्ध निषिद्ध, सु जमा सुदित सुशुदित। अपवाद की स्थिति में कुछ शब्द आ जाते हैं इस नियम के अनुसार, जिसमें है अनुजमा स्वार। देखिए अनुजमा स्वार में अनुस्वार नहीं हुआ, इसलिए इसे अपवाद कहा गया। अनुजमा स्वार अनुस्वार ही रहेगा। इसी प्रकार अनुजमा शरण अनुसरण ही है, अनुसरण नहीं हुआ। और फिर है वी जमा स्मरण विस्मरण ही रहा, इसके इसमें भी स के स्थान पर हमने श का प्रयोग नहीं किया। अगला है न का ण में परिवर्तन। सातवां नियम है जिसमें है न का ण में परिवर्तन होना। जब री र श का न से मेल होता है, जब री र या श का न से मेल हो रहा है तो न का ण हो जाता है। जैसे री जमा न तो बन जाएगा ऋण, क्योंकि यहाँ री के साथ का किसके साथ मेल हुआ है, न के साथ मेल होने पर वो न में परिवर्तन हो जाएगा, न का ण हो जाएगा। इसी प्रकार मर जमा न मरण, भर जमा न भरण, तृष जमा ना तृष्णा, चर जमा न चरण, भूष जमा न भूषण, हर जमा न हरण, कृष्ण जमा न कृष्ण, पूर जमा न पूर्ण, प्र जमा नाम प्रणाम, विष जमा नु विष्णु। इसका दूसरा भाग देखिए, री र श का न से मेल हो, यदि री र श का न से मेल ऊपर वाले में दर्शाया गया है, परंतु इसके बीच में यदि च वर्ग ट वर्ग त वर्ग का कोई व्यंजन या श स आ जाए तो न नहीं बदलता, न उसी रूप में रहेगा, न ण में परिवर्तित नहीं होगा। जैसे शब्द दिए गए हैं दुर्जन, दर्शन, अर्जुन, पर्यटन, रत्न, प्रार्थना, इनमें न ण में परिवर्तित नहीं हुआ। किस प्रकार से देखते हैं, दुर्जन, यहाँ दुर र तो आ रहा है, दुर जमा जन, र का न के साथ मेल भी हो रहा है, परंतु उसके बीच में व्यवधान के रूप में ज आ गया है। इस कारण से नियम देखिए, री र श का न से मेल हो परंतु बीच में च वर्ग ट वर्ग त वर्ग या श स आ जाए तो न ण में परिवर्तित नहीं होगा। इसलिए दुर्जन लिखने पर, दुर्जमा जन करने पर र का मेल हो रहा है, परंतु उसके न से पहले उसके बीच में आ गया ज, जिसके कारण न ण में परिवर्तित नहीं हुआ और शब्द बना दुर्जन। तो आपने जाना व्यंजन संबंधी के कौन से नियम हैं। एक बार हम फिर से दोहराते हैं। एक तालिका के रूप में इस ढंग से आप बनाएंगे तो आपके लिए स्पष्टीकरण आसान रहेगा और आपको ये नियम याद भी रहेंगे। देखते हैं, पहला नियम जब हमने पढ़ा था, पहले वर्ण का तीसरे चौथे वर्ण में के साथ मेल होने पर या किसी स्वर या य र ल व ह के साथ मेल होने पर क वर्ण जो पहला वर्ण है वो तीसरे या चौथे तीसरे में परिवर्तित हो जाता है, अर्थात एक का तीन हो जाता है। इस ढंग से आप याद करेंगे, एक का तीन हो गया अर्थात पहला वर्ण जो था वो तीसरा बदल गया, उसके बदले तीसरा लिखा जाएगा। जैसे क के बदले ग, च के बदले ज, ट के बदले ड, त के बदले द और प के बदले ब। दूसरा नियम था हमारा, पहला वर्ण यदि पहले वर्ण के बाद न या म आ रहा है तो वो पहले वर्ण का पांचवा हो जाएगा। पहला वर्ण क्या था? क च ट त प। इस क च ट त प के बदले इसी वर्ग का पांचवा अक्षर परिवर्तित हो जाएगा। जैसे क के स्थान पर आ जाएगा ङ, च के स्थान पर ञ, ट के स्थान पर ड़, त के स्थान पर न, प के स्थान पर म का परिवर्तन हो जाएगा। तीसरा नियम था त संबंधी नियम। त संबंधी नियम में त के साथ यदि च छ का मेल हो रहा है, त का त के बाद यदि च आ रहा है या छ आ रहा है तो वो च में परिवर्तन हो जाएगा। त के बाद ज या झ आएगा तो ज में हो जाएगा। त के बाद ट या ठ आएगा तो ट में परिवर्तन हो जाएगा और त के बाद ड ढ आएगा तो ड में परिवर्तन हो जाएगा और त के बाद ल का प्रयोग होगा तो वो ल में परिवर्तन हो जाएगा। फिर इसी प्रकार त के साथ श आने पर त च में परिवर्तित होगा और श छ में परिवर्तित होगा। फिर है तीसरा भाग इसका, त के साथ ह आने पर त द में परिवर्तित होगा और ह ध में परिवर्तित हो जाएगा। तो ये था हमारा तीसरा नियम। फिर है चौथा नियम जो था छ संबंधी, जिसमें स्वर के बाद यदि छ आ रहा है तो स्वर छ से पहले च जुड़ जाएगा। इस प्रकार आधा च यानी स्वर रहित च और छ प्रयोग होगा। पांचवा नियम है म संबंधी नियम, जिसमें म के बाद यदि स्पर्श व्यंजन प्रयुक्त हो रहे हैं, यानी कि क से म तक के व्यंजन प्रयुक्त हो रहे हैं, तो उस म के स्थान पर पंचमाक्षर प्रयुक्त होगा। परंतु मानक वर्तनी के अनुसार हम पंचमाक्षर के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग करते हैं, तो इस आधार पर हम अनुस्वार उसके स्थान पर लिखेंगे।
म का दूसरा नियम था कि म के बाद यदि म आ रहा है, एक स्वर रहित म के साथ एक अरहित म के साथ यदि म आ रहा है बाद में भी में मेल हो रहा है तो वो द्वित्व व्यंजन के रूप में प्रयुक्त होगा और इस प्रकार म अरहित म और दूसरा असहित म इस ढंग से प्रयुक्त होंगे। तीसरा नियम था म का ही, आ, म के बाद यदि अंतस्थ या ऊष्म व्यंजन आते हैं, यहाँ पर अंतस्थ या ऊष्म व्यंजन आए तो उस म के स्थान पर अनुस्वार के आ, लिखा जाएगा, अनुस्वार लगेगा। फिर था छठा नियम जिसमें अ आ के अतिरिक्त कोई अन्य स्वर प्रयुक्त हो रहा है, स से पहले यदि अ आ के अतिरिक्त कोई अन्य स्वर प्रयुक्त हो रहा है तो स का श में परिवर्तन हो जाएगा। और सातवां नियम क्या था, री र श के बाद यदि न का प्रयोग हो रहा है तो वो ण में परिवर्तित हो जाएगा, परंतु री र श के साथ जब न का प्रयोग हो रहा है परंतु उससे पहले यहाँ कोई अन्य व्यंजन प्रयुक्त हो रहा है तो वो न के रूप में ही रहेगा, ण के रूप में परिवर्तित नहीं होगा। इस प्रकार आपने जाना व्यंजन संधि के क्या नियम हैं। अब हम जानते हैं संधि के तीसरे भेद विसर्ग संधि के बारे में। विसर्ग क्या है, आप पहले जान चुके हैं कि इस प्रकार दो बिंदु प्रयुक्त होना विसर्ग है। तो विसर्ग संस्कृत के शब्दों में प्रयुक्त होती है। विसर्ग का मेल किसी स्वर या व्यंजन के साथ होने पर विसर्ग में होने वाला परिवर्तन विसर्ग संधि कहलाता है। अब तक आपने जाना था स्वर संधि में स्वरों का मेल हो रहा है, व्यंजन संधि में स्वर के बाद किसी व्यंजन का मेल, व्यंजन के बाद स्वर का मेल हो रहा है या व्यंजन का मेल हो रहा है। विसर्ग संधि में विसर्ग का मेल किसी स्वर या व्यंजन के साथ होने पर विसर्ग में होने वाला परिवर्तन विसर्ग संधि है। यानी कि विसर्ग का मेल किसी स्वर या व्यंजन के साथ होगा तब वह वह विसर्ग संधि कहलाएगा। विसर्ग संधि में परिवर्तन निम्नलिखित प्रकार से होते हैं। देखिए, पहला नियम विसर्ग संधि का, विसर्ग का ओ में परिवर्तन। ओ में किस प्रकार से परिवर्तित हो रहा है? यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग का मेल अथवा कोई सघोष व्यंजन वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण। तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण क्या है? जैसे क वर्ग में ग, घ, ङ, च वर्ग में च, झ और ञ, इसी प्रकार ट वर्ग में ड, ढ और ण, त वर्ग में द ध न, फिर प वर्ग में ब भ म। तो तीसरा, चौथा या पांचवा व्यंजन अथवा य र ल व ह में से हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है, विसर्ग ओ में परिवर्तित हो जाती है। देखिए इसको हमने उसी ढंग से लिखा है जैसे एक तालिका के रूप में या छोटा बनाने के लिए, आपके याद रखने के लिए आसानी है। अह जमा तीन सौ पैंतालीस, अह जमा तीन सौ पैंतालीस अर्थात तीसरा वर्ण, चौथा वर्ण और पांचवा वर्ण। अ के साथ वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण आए, तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य र ल व ह है। यदि अह के बाद तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य र ल व ह है तो इस विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा, ओ का प्रयोग करेंगे। जैसे मनः जमा भाव, देखिए यहाँ विसर्ग है, इसके साथ अ अ के साथ विसर्ग लगी है, न अर्थात इसमें अयुक्त है ये न, अह जमा भाव। अब यहाँ पर भ कौन सा व्यंजन है ये? प फ ब भ, चौथा चौथा व्यंजन है अपने वर्ग का। इस चौथे व्यंजन के साथ में जब अ के साथ विसर्ग प्रयुक्त हुई है और ये चौथा व्यंजन है तो ये परिवर्तित होकर किसमें हो बदल गया है? ओ में, और शब्द बन गया मनोभाव। यहाँ पर संधि हुई है और ओ ओ का प्रयोग हुआ है यहाँ, तो ये ओ संधि के कारण यहाँ पर आया है, और जो कि विसर्ग का विसर्ग संधि का पहला नियम है कि विसर्ग का ओ में परिवर्तन। इस प्रकार आपने देखा कि यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग का मेल किसी तीसरे, चौथे, पांचवें व्यंजन से या य र ल व ह के साथ हो तो वो विसर्ग ओ में परिवर्तित हो जाएगा। अन्य उदाहरण देखते हैं। पयः जमा धर पयोधर, मनः जमा विनोद मनोविनोद, मनः जमा अनुकूल मनोनुकूल, मनः जमा रथ मनोरथ, सरह जमा ज सरोज, वयः जमा वृहद वयोवृद्ध, यशः जमा दा यशोदा, यशः जमा गान यशोगान, तपः जमा भूमि तपोभूमि, मनः जमा ज मनोज, अधः जमा गति अधोगति, सरह जमा वर सरोवर, यशः जमा धर यशोधर, मनः जमा गति मनोगति, मनः जमा भाव मनोभाव।
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees one per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes six to ten. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online M C Q test, practice assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.
दूसरा नियम देखते हैं विसर्ग संधि का, विसर्ग का र में परिवर्तन। अब विसर्ग के स्थान पर र का प्रयोग किस परिस्थिति में होगा? विसर्ग से पूर्व अ आ को छोड़कर, यानी अ आ के अतिरिक्त, देखिए अ आ के अतिरिक्त, इसलिए इस पर यहाँ पर ये निशान लगाया है, यानी कि इसके अलावा अ आ के अतिरिक्त कोई अन्य स्वर है, विसर्ग से पूर्व कोई अन्य स्वर है और उसके बाद और बाद में कोई स्वर या वर्गों के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण अथवा य र ल व ह। आपको ये याद रखना है नियम। देखिए य र ल व ह का प्रयोग यहाँ पर भी हुआ था और इधर भी य र ल व ह का प्रयोग हुआ है। ये एक आप याद रखेंगे इन व्यंजनों को, व्यंजन संधि में भी इसका प्रयोग हुआ था। य र ल व ह, अन्य स्वर का प्रयोग हो अ आ के अतिरिक्त किसी अन्य स्वर का प्रयोग, उसके साथ विसर्ग का प्रयोग, या फिर वही तीसरा चौथा पांचवा वर्ण या य र ल व ह या कोई स्वर प्रयुक्त हो रहा है, तो वो विसर्ग किसका स्थान ले लेगी? वो विसर्ग वहां से हटकर र के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। जैसे दुह जमा बल, आप देख रहे हैं यहाँ पर उ का प्रयोग हुआ है, अन्य स्वर है अ और आ नहीं है, उ का प्रयोग है, उसके साथ विसर्ग लगी है। इसके बाद में ब का प्रयोग हुआ है और प फ ब जो कि तीसरा व्यंजन है, ब दु जमा बल, तो यहाँ पर विसर्ग हटकर इसका विसर्ग का स्थान ले लिया र ने, जो कि हल चिन्ह के साथ है, अर्थात र जो है यहाँ अरहित है, तो दुर्बल लिखने के लिए हम ब के ऊपर र का प्रयोग करेंगे और इसका उच्चारण कहाँ होगा? दू के बाद, जहां उच्चारण किया जाता है र रेफ उस अगले व्यंजन के ऊपर लगता है। जैसे दुर्बल, हम यहाँ इसका उच्चारण कर रहे हैं परंतु अगले व्यंजन के ऊपर ये लगेगा र, दुर्बल, इस प्रकार से लिखा गया। आइए देखते हैं इसके अन्य उदाहरण। निहि जमा गुण निर्गुण, निहि जमा जन निर्जन, निहि जमा धन निर्धन, नी जमा आशा निराशा, नी जमा धारण निर्धारण, नी जमा विकार निर्विकार, दुह जमा गति दुर्गति, दुह जमा गुण दुर्गुण, दुह जमा आत्मा दुरात्मा, दुह जमा बल दुर्बल, दुह जमा घटना दुर्घटना, दुह जमा आचार दुराचार, दुह जमा जन दुर्जन, दुह जमा गंध दुर्गंध, दुह जमा दिन दुर्दिन, दुह जमा भिक्ष दुर्भिक्ष, नी जमा मोक्ष निर्मोक्ष निर्मोक्ष, दुह जमा उपयोग दुरुपयोग। फिर है तीसरा नियम, विसर्ग का श श स में परिवर्तन। यदि विसर्ग से पहले स्वर हो, विसर्ग से पहले स्वर हो, यदि विसर्ग से पहले स्वर हो और विसर्ग का मेल च छ से हो तो विसर्ग का श हो जाता है। इस विसर्ग का श हो जाएगा, विसर्ग नहीं रहेगी और वो श में परिवर्तित हो जाएगा। जैसे हरि जमा चरण, यहाँ देख रहे हैं हरि स्वर है, ई स्वर है यहाँ पर, हरि जमा चरण, इसके साथ में विसर्ग लगी है, हरि जमा चर, चंद्र, हरि जमा चंद्र, तो हर ई के साथ विसर्ग प्रयुक्त हुई है, इसके बाद च लगा है तो हरीश चंद्र प्रयुक्त हुआ है। अन्य उदाहरण देखते हैं। हरि जमा चंद्र हरीश चंद्र, दुह जमा चरित्र दुष्चरित्र, दुह जमा चिंता दुश्चिंता, नी जमा छल निश्चल, नी जमा चल निश्चल, नी जमा चय निश्चय, नी जमा चिंत निश्चिंत, नी जमा छिद्र निश्छिद्र, दुह जमा चक्र दुष्चक्र। ख भाग इसका, यदि विसर्ग से पहले ई उ और विसर्ग के बाद प फ ट ठ अथवा क ख हो तो विसर्ग का श हो जाता है। जैसे दुह जमा कर्म दुष्कर्म। देखते हैं, जब ई उ के बाद, ई या उ के बाद विसर्ग प्रयुक्त हुई है और इसके बाद में प फ या ट ठ या क ख का प्रयोग हुआ है तो ये विसर्ग के स्थान पर श का प्रयोग होता है। जैसे दु जमा कर्म दुष्कर्म। हम देखिए इस विसर्ग के स्थान पर हमने यहाँ श का प्रयोग किया है और दुष्कर्म शब्द बना है। देखते हैं अन्य उदाहरण। नि जमा कपट निष्कपट, नि जमा पक्ष निष्पक्ष, दुह जमा फल दुष्फल, नि जमा ठुर निष्ठुर, निह जमा काम निष्काम, दुह जमा प्रवृत्ति दुष्प्रवृत्ति, निह जमा फल निष्फल, धनु जमा टंकार धनुष टंकार। देखते हैं विसर्ग का श श स में परिवर्तन होने वाला ग भाग। यदि विसर्ग के बाद क त अथवा स हो तो विसर्ग स में परिवर्तित हो जाता है। विसर्ग के बाद यदि विसर्ग के बाद यदि क त या स हो तो विसर्ग स में परिवर्तित हो जाता है। इस विसर्ग के स्थान पर स आ जाएगा। जैसे उदाहरण देखिए, दु जमा सह दुसह, दु जमा साहस दुस्साहस, दुह जमा स्थल दुस्थल, नमः जमा ते नमस्ते, निह जमा सहाय निस्सहाय, नमः जमा कार नमस्कार, निह जमा तल निस्तल, निह जमा संतान निसंतान, निह जमा तेज निस्तेज, निह जमा संदेह निसंदेह, तिरह जमा कार तिरस्कार, पुरह जमा कार पुरस्कार, निह जमा तार निस्तार, निह जमा सार निस्सार, मनः जमा कामना मनस्कामना। अब आपने देखा कि यहाँ प्रत्येक स्थान पर विसर्ग के बाद यदि क त और स है तो उसका स्थान स जो कि हल चिन्ह के साथ है अर्थात अरहित है, ऐसे स ने उसका स्थान ले लिया है। फिर है विसर्ग से परे श श स हो, तो यदि विसर्ग से परे श श स हो तो विसर्ग वैसे ही रहता है या परे का वर्ण हो जाता है। विसर्ग वैसे ही रहेगा या वैसा ही वर्ण हो जाएगा जैसा बाद में लिखा गया है। जैसे नी जमा संतान निसंतान, निहि जमा संग निसंग, दुह जमा शासन दुशासन, दुह जमा साहस दुस्साहस, नी जमा संदेह निसंदेह। या तो विसर्ग के रूप में भी लिखा जा सकता है या आधा स भी लिखा जा सकता है, अरहित स जो फिर है निसंकोच, निसंकोच, इस ढंग से भी लिखा जा सकता है, दोनों तरीके से मान्य है। चौथा नियम है विसर्ग का रहना। विसर्ग से परे क, ख, प या फ में हो तो विसर्ग वैसे ही रहता है। विसर्ग के बाद में यदि क, ख, प या फ है तो विसर्ग वैसे ही रहेगा और शेष शेष शब्द उसी प्रकार लिखा जाएगा जैसा कि वहां संधि से पूर्व लिखा गया है। जैसे अंतः जमा करण, तो शब्द बना है अंतःकरण। देखिए विसर्ग ऐसे ही लिखा गया है और इसके बाद वाला शब्द भी इसी ढंग से लिखा गया है। इसमें कोई व्यंजन, कोई विसर्ग संधि के कारण कहीं लोप नहीं हुआ, ना ही कोई जुड़ा है कोई व्यंजन। पय जमा पान, पय पान, अंतः जमा पुर, अंतःपुर, अधय जमा पतन, अधय पतन, प्रातः जमा काल, प्रातः काल। अपवाद की स्थिति भी होती है कई स्थानों पर। कई स्थानों पर विसर्ग से परे क और प रहने पर भी विसर्ग का स हो जाता है, क या प होने पर भी स ही हो जाता है। जैसे वाचः जमा पति, तो वहां वाचस्पति हो जाता है, या भा जमा कर, भास्कर हो जाता है। उनमें कोई परिवर्तन नहीं नहीं आ, इसमें परिवर्तन आ रहा है, अपितु नियम के अनुसार वहां विसर्ग वैसे ही रहती है, उसमें कोई लोप नहीं हो रहा, ना ही कोई बढ़ोतरी हो रही। फिर आ, विशेष रूप से देखिए, संस्कृत में मनः कामना ठीक है, हिंदी में भी हम मनः कामना शब्द का प्रयोग कर देते हैं, परंतु मनोकामना शब्द भी हिंदी में प्रचलित हो गया है और उसे अशुद्ध नहीं माना जाता। इसी प्रकार अधः पतन का भी अधोपतन रूप प्रचलित हो गया है। पांचवा नियम है विसर्ग का न रहना, अर्थात लोप हो जाना। यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग का मेल किसी अन्य स्वर से हो रहा है तो विसर्ग का लोप हो जाता है। जैसे ततः जमा एव ततैव, अतः जमा एव अतएव। यदि विसर्ग का मेल र से हो तो विसर्ग का लोप हो जाता है। इसके साथ ही विसर्ग से पहले लगा स्वर दीर्घ हो जाता है। जैसे निह जमा रोग, तो यहाँ पर विसर्ग से पहले लगा स्वर है नी, जो कि ई है, और ये परिवर्तित होने पर, संधि होने पर बन गया नीरोग। इसी प्रकार निहि जमा रव बन गया नीरव, निहि जमा रज नीरज, निहि जमा रस नीरस। तो आपने देखा विसर्ग संधि में जो नियम है उसके अनुसार ओ, र, श, श, स में परिवर्तन होता है विशेष रूप से, और फिर है नियम विसर्ग का रहना या न रहना। तो आप याद रखने के लिए इस प्रकार से एक छोटा सा फॉर्मूला कह सकते हैं कि उसको आप याद रखेंगे विसर्ग संधि के लिए, कि विसर्ग संधि में जब आप लोप कर रहे हैं, विसर्ग हटा रहे हैं और उसके स्थान पर किसका प्रयोग कर रहे हैं, आ, स, र, ओ, श श का प्रयोग होगा। या आप नी, इसके नियम के अनुसार ही याद रखें तो ओ सबसे पहले है ओ, ओ, उसके बाद हमने विसर्ग के बाद स्थान पर प्रयुक्त किया र, फिर है श, फिर है आपका स और श। तो ओ, र, श, स और श का प्रयोग आपने किया, ओ, र, श, स, श, इसका प्रयोग आपने किया है विसर्ग के स्थान पर। इसके अतिरिक्त नियम है विसर्ग का रहना और विसर्ग का न रहना। इस प्रकार आपने जाना विसर्ग संधि के कौन से नियम हैं और किस प्रकार हम विसर्ग संधि कर सकते हैं या उसे विच्छेद कर सकते हैं।
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees one per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes six to ten. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online M C Q test, practice assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.